आज लगभग दो हफ़ते का समय बीच चुका है और सिलक्यारा टनल में मजदूर अभी भी फसे हुए हैं हर किसी के मन में बस ये जानने की जिग्यासा है कि फसे मजदूर किन हालातों में रह रहे होंगे फसे मजदूरों से उनके परिचनों की बात कराई जा रही है आज परिचन ने फोन पर फसे मजदूर से बात की और इसको सुनने के बाद अंदाजा लगाया जा सकता है कि अंदर अब मजदूरों के हालात कैसे हैं कि अध्यूंद्ध करें आज वह खाए भी नहीं है कि वही परेशान है कि देर बात किया आप बात किये थे हम लोग सब अब तीन जन है तो तीन जन बत कि सरकार से तो डेली कहते हैं कि जल्दी की ये निकाल लिये मेरा आदम को नहीं, उसको नहीं हो रहा है, उसको तेंशन हो रहा भी आज अधिकरी के इसलीर को कूछ बता है, कि अभी तो कुछ नहीं बताया इंव बोलरा टाइमिोग अब कितना थाय रेंगा पता झास झतना टायम देते हैं उसमें तो नहीं होता इसलिए उलों भी अब सहिव है नहीं साफ्विकलर सब्सक्राइब सुनीता वाकई किसी को अगर आप दो दिन के लिए किसी कमरे में बद रहने के लिए कहेंगे तो वो परिशान हो ही जाएका और ये मजदूर तो करीब 14 दिनों से इसी सुरंग में फसे है Ground Zero पर Rescue Operation जारी है वर्टिकल ड्रिलिंग के लिए मशीनों को BRO द्वारा पहाड को काट कर बनाई गई सड़क की मदद से उपर की तरफ ले जाया जा रहा है प्रसाशन इने निकालने के लिए सारे दाउं पेच लगा रही है वर्टिकल ड्रिलिंग भी शुरू हो गई है ऐसे में बस मजदूरों को सही सलामत बाहर निकालने के लिए प्रयास किये जा रहे है